So hey guys, welcome back with another video. So friends, इस वीडियो में हम पढ़ने वाले lesson number two Shyam's horse cart, यानी कि श्याम की जो है घुड़सवारी के बारे में हम पढ़ने वाले हैं। तो फ्रेंड्स, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं या पहली बार हैं तो इसे सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर लें, और अगर आपने पहले से सब्सक्राइब किया तो आपका बहुत बहुत धन्यवाद। तो चलिए इस वीडियो को बिना देरी के शुरू करते हैं। तो ये जो सेकेंड लेसन है Shyam's horse cart, horse cart, तो ये है हमारे क्लास फर्स्ट का यूनिट नंबर सिक्स। ओके, तो यहाँ पे देखो सबसे पहले क्या लिखा हुआ है, look listen read aloud. Okay, सबसे पहले आपको देखना है, सुनना है और फिर आपको भी जोर जोर से पढ़ना है, ठीक है। यहाँ पे क्या लिखा है, Shyam started in his horse cart to go to the fair, यानी कि श्याम जो है अपने घुड़सवार में, यानी घोड़े से जो चलती गाड़ी, घुड़सवार में आ, मेला जाना, मेला, फेयर मीन्स मेला जाना शुरू करता है, ठीक है। On the way Madhu and Meera said can we come, oh yes said Shyam. तो जब वो रास्ते में जा रहा था तो मधु और मीरा जो है वो बोलते हैं कि कैन वी कम, मतलब क्या हम भी आ सकते हैं। तो श्याम ने कहा ओ यस, क्यों नहीं, ठीक है। आगे क्या है, the dog saw them, he asked can I come, oh yes said Shyam. उन्हें भी, आ, उसे भी श्याम ने कहा, मतलब द डॉग कुत्ते ने भी देखा और उसने भी पूछा क्या मैं भी आ सकता हूं, तो श्याम ने कहा ओ यस। ओके, आगे बढ़ते हैं, बहुत ही मजेदार इंटरेस्टिंग स्टोरी है ये। आगे देखो यहाँ पे क्या लिखा है, they were going through the fields, यानी कि जब वो जा रहे थे तो रास्ते में खेत पड़ा, ठीक है, खेत, फील्ड पड़ा, खेत, ठीक है। The peacock saw them and asked, फिर उन्हें, पिकॉक ने उन्हें जाते हुए देखा और पूछा can I come to the fair, oh yes said Shyam. तो उसने भी पूछा कि क्या मैं भी तुम लोग के साथ मेला देखने आ सकता हूँ, तो श्याम ने कहा यस। हाँ, आगे देखो क्या बोला, when they were crossing the river the frog asked can I come to the fair. जब वो लोग नदी को पार कर रहे थे तो नदी में वहां पे मेढक था, उसने भी पूछा क्या मैं भी आप लोग के साथ मेला देखने आ सकता हूँ, मेले में आ सकता हूँ। Oh yes said all of them. तो सबने कहा कि हाँ भाई चलो। श्याम ने कहा come and sit near me. Shyam ने कहा कि आओ मेरे पास बैठो, मेढक को कहा कि आओ मेरे पास बैठो। ओके, फिर आगे देखो क्या बोलता है, आगे है they saw the fair from a distance, the peacock was so happy, it spreads its feathers and started dancing, but one feather touches the dog's ear, he sprang up and barked loudly. अब यहाँ पे एक ट्रेजेडी होती है, क्या होती है कि वो लोग कुछ दूर से ही मेले दिखने लगते हैं, मतलब थोड़े दूरी पर रहते हैं और दिखने लगता है कि मेला जो है आ गया है, हम पहुंचने वाले हैं। The peacock was so happy, peacock जो है वो बहुत खुश हो जाता है।
It spreads its feathers and started dancing. और फिर मोर पता है ना खुशी में क्या करता है, अपने पंख को फैलाता है और डांस करना शुरू कर देता है। फिर वहाँ पे क्या होता है, बट लेकिन one feather touches the dog's ear, फिर उसकी एक पंख जो है वो कुत्ते के कान को टच कर जाती है। He sprang up and barked loudly, और फिर कुत्ता पता ही है क्या करने लगता है, वो फिर उछल कूद करने लगा और फिर वो मतलब भौंकने लगा, बहुत जोर जोर से भौंकने लगा। हम्म, फिर आगे देखो यहाँ पे क्या होता है, Madhu was frightened, frightened, okay, Madhu was frightened, Meera fell on the frog, the frog fell on the horse. अब वहाँ पे भाई कुत्ता भौंकने लगा तो मधु जो है वो डर गई और मीरा जो है वो फ्रॉग के ऊपर गिर गई और फ्रॉग जो है, the frog fell on the horse, वो उछल के हॉर्स पे गिर गया। The horse was frightened that he ran helter skelter. अब हॉर्स जो है वो भी डर गया, वो बहुत ज्यादा डर गया, ओके, और फिर वो अस्त व्यस्त होके यानी इधर उधर होके भागने लगा, मतलब वो भागने लगा। और फिर Shyam fell off, then Madhu and Meera also fell off, one by one all of them, all of them fell off. मतलब पहले श्याम गिरा, फिर मधु और मीरा गिरे, और फिर एक एक करके सबके सब जो है मतलब हॉर्स कार्ट से यानी घुड़सवार से गिर गए। और फिर घोड़ा, the horse kept running and stop when it reached near the fair. तो जब सब गिर गए फिर भी वो जो है घोड़ा जो है वो इधर उधर होके भागने लगा, लेकिन भागते भागते वो मेले में ही पहुँच करके रुका, क्योंकि भाई हॉर्स को भी तो मेला देखना था, तो वहाँ पे वो जाके रुका। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्या बोलता है, Shyam, Madhu, Meera, the dog, the peacock and the frog were all panting when they reached. अब जो श्याम, मधु, मीरा और जो डॉग है और पीकॉक है और जो मेंढक है, फ्रॉग है, वो सारे लोग हैं ना वहाँ पे जब पहुँचे भागते भागते तो पैंटिंग करने लगे, मतलब हाफने लगे। जब ये आप भागते भागते या चलते चलते जाते हो, थक जाते हो, तो जब आप रुकते हो तो ऐसा थोड़ा हाफते हो ना, तो वो हाफने लगे। तो जब तक वो लोग पहुँचे तो घोड़ा तो जल्दी पहुँच चुका होगा। Till then the horse became quiet and relaxed. तब तक जो घोड़ा है वो काफी शांत हो गया था, रिलैक्स्ड हो गया था, मीन सब खतरा नहीं था, ठीक है। In the evening they return happily in the horse cart. और फिर शाम को वो लोग मेला वेला देख के हॉर्स कार्ट में आराम से खुशी खुशी जो है वापस आ गए, क्योंकि घोड़ा रिलैक्स हो चुका था ना, अब किसी बात का डर नहीं था। तो समझ रहे हो ये स्टोरी आपको कैसी लगी, कमेंट करके ज़रूर बताएँ, ठीक है। अब इसके आगे जो है एक्सरसाइज है फ्रेंड्स, तो आ, मैं ये सोच रहा हूँ कि ये वीडियो ज़्यादा लेंदी ना हो, तो मैं एक्सरसाइज की वीडियो जो है, एक्सरसाइज की वीडियो इस वीडियो के लिंक, मतलब इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक्सरसाइज की वीडियो का लिंक दे दूंगा, आप वहाँ से देख लेना, ठीक है। आपको एक्सरसाइज भी समझ में आ जाएगा। और ये वीडियो, ये स्टोरी आपको कैसी लगी ये कमेंट करके ज़रूर बताना। अच्छी लगी हो तो लाइक ज़रूर करना, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके जाना और अपने दोस्तों के साथ इस वीडियो को ज़रूर शेयर करना। तो फ्रेंड्स, वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत धन्यवाद।